पैसा, एक गाना चला ना नेपाली, पैसा दसंग, मतलब एक सौ अस्सी किलोमीटर ऑन साइकिल। क्या दुख रहा है तुम्हारा? यहाँ पे इसीलिए मैं बहुत संभल के चला रहा हूँ क्योंकि कोनों पे ना क्या है कि मिट्टी और बजरी पड़ी हुई है, कि आप ना फुल राइडिंग गियर पहन के, राइडिंग ग्लव्स वगैरह सारी चीज़ें पहन के राइड करो। दो हज़ार रुपये मान लो सब कुछ लगा लोगों के, और वो ले रहे थे फोर्टी फाइव हंड्रेड। दादा देखो खड़े होके मस्ती कर रहे हैं। अरे दादा बैठ जाओ, पिछवाड़ा दुख जाएगा। <laughs> चले भाई, let's go.
हाँ चलो,
तो भाई एक मिनट थोड़ा सा रोशनी में आ जाए फिर बताते हैं थोड़ा सा। ओके, किधर जाना हमने?
हाँ राइट लेफ्ट फिर राइट राइट, नहीं नहीं ऊपर ना, यहाँ पे।
राइट ऊपर, ऊपर ना। अबे भूल गए यार। सो गाइस गुड मॉर्निंग, और गुड मॉर्निंग हमारी आज की हो रही है बस्ती से। बस्ती है जस्ट nepal border से सौ एक सौ पंद्रह किलोमीटर पहले, और हमारा ये ट्रिप है नेपाल ट्रिप। तो आज है दूसरा दिन। कल मैंने यार भागम भाग में ना क्या बाइक लगाई है, साढ़े सात सौ किलोमीटर बाइक अपन ने लगा दी थी। एक मिनट खोलना ही है, मैं खोलता हूँ। हाँ जी, तो ये अपना होटल था और ये खड़ी अपनी बाइक, और ये रहे हमारे पृथुदा। Good morning, all set. हाँ जी, इनकी देखिए चमकती हुई रंग बिरंगी टाइगर हमारी घर पे है।
गाड़ी धो रहे हैं।
गाड़ी धो रहे हो? धो ली?
अरे सामने ना वो मच्छर उड़ के लगे हुए ना, वो पाइप है भाई साहब धो रहे हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा, चलो जी फटाफट लोड करते हैं सामान और निकलते हैं nepal के लिए। मेरे ख्याल से हाँ जी nepal जाएंगे, nepal.
नेपाल।
तो सामान भी आ गया अपना, अब लोड करते हैं। ये था जी अपना होटल फूड पॉइंट। तो यहाँ पे रेस्टोरेंट भी है और रहने का भी इंतज़ाम है, और पार्किंग भी ठीक ठाक से अपनी बाइक हो गई थी। बाकी सुबह के बज चुके हैं अब साढ़े नौ, निकलते हैं फटाफट। जय माता दी, हर हर महादेव। तीन घंटे सोलह मिनट दिखा रहा है यहाँ से, और एक चालीस बजे एक चालीस पी एम पे पहुँचेंगे बॉर्डर पर, और फिर वहाँ से एक सौ सत्तर एक सौ अस्सी किलोमीटर की जर्नी है हमारी Pokhara तक की आज की। तो यहाँ से सनौली बॉर्डर एक सौ पंद्रह किलोमीटर है। यहाँ से दिखा आई एक सौ बाईस दिखा रहा है, भैंस की आँख बढ़ गया, ये तो ज़्यादा हो गया यार, हम घूम के जा रहे हैं क्या? अरे बाबा रे, अरे भाई साहब ये क्या सर पे ताज लेके गया हुआ है। आ, भाई कितना वेट था उसके।
अब ये देखो रास्ता बिल्कुल गांव के बीच में से लेके जा रहा है कहीं से। सही है, गांव वाले रास्ते फिर भी पसंद आते हैं अगर रोड ठीक ठाक हो तो, या फिर बिल्कुल कच्चा हो और दोनों तरफ हरियाली हो तो क्या ही कहने। जैसे यहाँ पर ये देखो है ना, मस्त लग रहे हैं, बढ़िया। किधर इधर बैठेंगे
क्या चाहिए
खाने के लिए? कुछ ब्रेकफास्ट में कुछ है?
पूरी सब्जी मिल जाएगा, छोला भटूरा है।
अच्छा ठीक है, ये है जी मिठाई वगैरह भी है, यहीं पे बैठ जाते हैं। थोड़ा साफ कर दोगे इसको? हैं? जगह का नाम पता है क्या है? लोटन बाजार। <laughs> एक गाना सुना था मैंने, आ, पता नहीं लोटन कबूतर है ना, आ, आ, लोटन कबूतर करके एक गाना था बहुत पहले, फेमस था, तो वो गाना याद आ गया। तो भाई यहाँ पे अपन पानी पियेंगे सबसे पहले, बहुत ज़्यादा प्यास लग रही थी। ये है जी लोटन बाज़ार, कुछ ऐसा दिखता है। और यहाँ से सनौली बॉर्डर पैंतीस चालीस किलोमीटर रह गया है। और ये है महादेव मिष्ठान भंडार, जहाँ पर हम भटूरे वटूरे खाएंगे, वही मिल रहा है। मतलब समोसे हैं, जलेबी है, भटूरे हैं, मिठाई है, बस यही मिल रहा है। हमने भटूरे बोल दिए हैं, बाकी देखते हैं कैसे होंगे। और ये मिठाई है यहाँ पर। तो ऐसा कुछ सीन है, फटाफट खाते हैं और फिर निकलते हैं बॉर्डर की तरफ, क्योंकि यार भूख बहुत तेज़ लग रही थी, सुबह से कुछ खाया नहीं है। और दादा भगाया जाए, ये इंसान नहीं है, ये रोबोट है, रोबोट कुछ खाता नहीं है और सीधा भागे जाता है। <laughs> ये देखो भाई, मुझे तो यकीन नहीं हो रहा, ये बीस रुपए की प्लेट है। मैं एक बार कंफर्म कर लेता हूँ, ये बीस रुपए की है। अरे यार बड़ा सस्ता है।
<laughs> दीपक दा,
यहाँ पे सब ऐसे बीस रुपए के बेचते हैं क्या? सब बीस रुपए।
तुम एक काम करो, तुम ये थर्टी थर्टी जोड़ के दे दो।
अरे वाह यार, मेरे को थोड़ी ना देने, दादा को देने हैं। <laughs> दादा देंगे। बढ़िया भाई बढ़िया। क्या
भाई चौबीस
अच्छा सेल्फी लोगे? चलो जानते जानते हो मुझे?
हाँ हम जानते हैं,
चलो भाई, देखो ये भाई वीडियो देखता है ये।
ठीक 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 ठीक।
चलो
दादा और एक
हाँ बोलो।
हाँ अच्छा लग रहा है।
हाँ और एक लो भैया, तीन पूरी दे दो।
और तीन तीन।
ये देखो तुम्हारा शक्ल आ गया इसमें। हाँ आ गया, तुम ये हटाओ, आ गया। <laughs> ये भाई पूछ रहा था ये कैमरा किस लिए लगा हुआ है। मैंने बोला भाई ये मोटो व्लॉगिंग के लिए है, कैमरा सामने वाले बंदे की फ़ोटो कैप्चर करता है जो शैतानी करते हैं। तुमने करी कोई शैतानी? नहीं। <laughs> बंद कर लिया।
अच्छा फोटो
हाँ अरे बाद में लेंगे, अब चले।
तो नहीं है।
हाँ ठीक है, let's go enter. अब हम एंटर करेंगे nepal में। अटरिया पे लोटन कबूतर रे।
ऐसा ही कुछ गाना था पुराना वाला, जब वो भाई ने बोला ना कि लोटन है जगह का नाम, गोरखपुर यहाँ से अस्सी है, हमें जाना नहीं है गोरखपुर, हमें जाना है सनौली बॉर्डर जो कि पैंतीस किलोमीटर है। अबे भाई कहाँ है, कहाँ है पेट्रोल पंप? महात्मा गौतम बुद्ध स्मृति द्वार, जगह जगह बने हुए हैं ये वाले द्वार। ये देखो कहाँ है यार पेट्रोल पंप, वो बोल रहा पाँच सौ मीटर पे है। इसको भैया पीछे लगा लो ना, हम पहले से खड़े हुए हैं।
अरे तो बराबर बाबू आगे
भरा वो भी तो निकलेगा भाई, वो जो खड़ा हुआ सामने, तुमने आके लगा दी सीधा। निकाल निकाल ले, निकाल ले पहले। हाँ
फुल रहेगा।
हाँ फुल कर दो। Ninety seven point five two, अट्ठानवे रुपये लीटर है यहाँ पे। डन। तो भाई यहाँ से रह गया है जी साढ़े सात किलोमीटर सनौली बॉर्डर, और जस्ट थोड़ी देर में हम एंटर कर जाएंगे, इंटरनेशनल हो जाएंगे, मतलब अंदर घुस जाएंगे nepal के। लेकिन उससे पहले बनेगा अपना भंसार वगैरह, मतलब कि जिसको कि एक परमिट बोला जाता है nepal में एंटर करने के लिए। तो वो जो प्रोसेस होगा, जो डॉक्यूमेंट हो गए, क्या क्या चाहिए, वो सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। बाकी अब जो ट्रक दिख रहे हैं आपको, ये nepal जाने के लिए ही खड़े हुए हैं I think. ठीक है, तो हम पहुंचने ही वाले हैं बस बॉर्डर पे, और अब एंट्री हो जाएगी हमारी। अरे भैया नहीं, मैं रिस्क नहीं लूँगा ऐसे ताबड़तोड़ वाले। एक्चुअली अपना कुछ सीन चल रहा है, तो वो थोड़े दिनों में पता चलेगा कि मैं क्यों बिल्कुल भी रिस्क नहीं ले रहा हूँ। यहाँ से निकल जाते हैं, ये सब इस साइड से ही निकल रहे हैं, ज़्यादा बेटर है। ट्रक ही ट्रक लगे हुए हैं यार, हज़ारों लाखों ट्रक लगे हुए हैं यहाँ पे। सनौली बॉर्डर मेन बॉर्डर है nepal इंडिया का, जहाँ से मेरे ख्याल से ट्रेड भी होता है, सारी चीज़ें होती हैं, लोकल्स भी जाते हैं, टूरिस्ट भी जाते हैं, जैसे हम जा रहे हैं nepal घूमने के लिए अभी। ओ भाई साहब भयंकर, ट्रकों के बीच में से निकल रहे हैं हम। सभी लोग इस साइड से ही जा रहे हैं, मैं भी इस साइड से ही चलता हूँ। उधर तो ट्रकों ने भाई जाम लगा रखा है पूरा।
चलो जी, हाँ अब ठीक है ना। यहाँ पे पीछे बड़ा जाम लगा हुआ था, यहाँ पे नहीं है ट्रक, जगह ही नहीं है भैया। बहुत ही भीड़ है, बहुत ही भीड़, बहुत ही भीड़। गाड़ियाँ देखना, अब नंबर प्लेट देखना, ये आगे वाली देखना, ये भी देखो, ये भी देखो, ये सब nepal की है, ये लुम्बिनी की है शायद ये वाली। ये सामने ही आ गया बॉर्डर तो शायद। ओके, ट्रकों की हालत देखो भाई साहब, जर्जर हो चुके हैं। ये देखो बिल्कुल ख़त्म ट्रक है, कैसे चल रहा है ये। ओ my God भाई साहब, देख रहे हो ये रोड पे तो मौत है। <laughs> मैं क्या बोलूं, बोलते ना कि मौत चल रही है, ये तो साक्षात यमराज है, पूरे के पूरे ख़त्म ट्रक है। ये आ गया इंडिया nepal border शायद, I think. हाँ जी,
कहाँ जाना है? उधर एंट्री करवा लेना आपको,
हाँ हाँ, कहाँ पे?
एंट्री करना पड़ता है उधर।
अच्छा, राइट साइड में एंट्री करनी पड़ेगी। Welcome to Nepal guys. Right side में बोल रहे हैं, यहाँ पे एंट्री करनी पड़ेगी।
ट्रैवल नमस्ते से कोई कांटेक्ट है ना आपका ऑफिस से?
तो यहाँ पे कुछ सामान बोल रहे चेक कराने के लिए, डॉक्यूमेंट वगैरह।
जैसे वो लगा है ना गाड़ी, वैसे लगा लीजिए।
वहाँ पे तो बस निकलेगा।
अभी नहीं निकलेगा, अभी चेक होगा तब जाएगा।
अरे यार ये पीछे भी तो नहीं होगा अब। थोड़ा धक्का देना इसको यहाँ से, थोड़ा, हाँ थोड़ा सा यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से।
अरे उस्ताद आपकी बाइक भी एकदम भारी,
पीछे वो है ना बम्प है, आराम से आराम से। अरे नहीं खिंच रही, हाँ बस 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 बस, thank you.
इसको निकलने दीजिए।
भारी है भाई अपनी बाइक, थोड़ी सी भारी है। ये यहाँ पे लगाने के लिए बोल रहे हैं बाइकें, फिर डॉक्यूमेंट सबमिट कराएंगे। हो गर्मी बहुत ज़्यादा गर्मी हो गई यहाँ पे।
गर्मी है, बहुत गर्मी।
ये है जी nepal का बॉर्डर। अरे भैया घुसने दो, घुसने दो, ये बॉर्डर है क्या है भाई? <laughs> मैं गलत घुस गया हूँ लग रहा है। निकलो निकलो। ये तो ऐसा लग रहा है पता नहीं कहाँ मीना बाजार में आ गया मैं, बॉर्डर तो लग ही नहीं रहा। अरे बाप रे, एक सेकेंड, कहाँ है, किधर, वहाँ जाना है, चलो यहाँ बनेगा भंसार अपना।
है आगे आगे। हाँ हाँ
तो दादा ने कोई एजेंट फिक्स कर रखा है तो वो, वो बना के दे देगा हमें जल्दी से। कहाँ है दादा, कहाँ है? एसी वेसी है क्या? अब तो लग रहा है एसी की ज़रूरत पड़ गई।
ट्याक्स ग्यारह दुना बाइस,
अच्छा।
दो सौ रुपये सर्विस चार्ज। नहीं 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 नराख्ने एकछिन, नराख्ने किन
ये देखो भाई, ये है एनसेल की सिम। ये बता रहे हैं कि एक महीने की वैलिडिटी है, मतलब अट्ठाईस दिन की वैलिडिटी है। और इसमें मिलेंगे कितने जीबी भाई?
तीस जीबी।
तीस जीबी मिलेगा। कितने का पड़ रहा है ये?
मलाई चाटेछ छः सौ सात सौ पचास।
सात सौ पचास रुपये की सिम दे रहे हैं ये। तो यार एक महीने के लिए ठीक है, सात सौ पचास रुपये में तीस जीबी मिल रहा है ना, पूरे महीने का काम चल जाएगा। वैसे इतने दिन हम रहने नहीं वाले हैं, लेकिन फिर भी ठीक है, एक ही बार में कौन रोज़ रोज़ रिचार्ज करवाता फिरेगा, है ना। तो ये ले लिया अपन ने। और इसके अलावा भंसार अपना बन रहा है, तो वो भी दिखाता हूँ मैं। ये देखो फोटो ले रहे हैं। तो भाई अभी ना सीन गड़बड़ हो गया थोड़ा सा, मैं बताऊंगा क्या हुआ है। अभी हम ना खुद अपना परमिट बनवाने के लिए जा रहे हैं। तो भाई सीन ऐसा है कि भाई साहब जहाँ पे पहले गए थे ना, तो वो कुछ ज़्यादा ले रहे। एक गाड़ी और लेना, क्या लेना है?
एक गाड़ी का है
तो भाई जहाँ पर पहले गए थे ना, उन्होंने समझ लो लूट खसोट मचा रखी है बेसिकली। अब हम यहाँ पे आए हैं इन भैया के पास, ये हमें मिले थे काउंटर पे जहाँ पे हम खुद करा रहे थे।
हाँ,
तो ये सिर्फ कितने ले रहे हैं?
ये सिर्फ दो सौ रुपये है, दो सौ
दो सौ रुपये खाली,
दो सौ नेपाली रुपीज़ है ना।
रुपये ले रहे हैं। हाँ, नेपाली रुपीस दो सौ रुपये।
और हाँ, और वहाँ पे ऑलमोस्ट हमसे ले रहे थे वो फोर्टी फाइव हंड्रेड पर बंदा, वो भी इंडियन में, है ना, कितना ज़्यादा है।
हाँ हाँ, पर बंदा। हाँ हाँ
और यहाँ पे हमारे लग रहे बाईस सौ रुपये, बाईस सौ रुपये नेपाली।
हाँ, नेपाली।
भाई अब डिफरेंस लगा लो कितना है, बाईस सौ नेपाली रुपीज़ इंडियन में कितने होते हैं?
हाँ, सोलह सौ के आसपास।
सत्रह सौ अठारह सौ मान लो। और वहाँ पे हाँ दो हज़ार दो हज़ार रुपये मान लो, सब कुछ लगा लोगों के।
दो हजार मान लीजिए, मान लीजिए।
और वो ले रहे थे फोर्टी फाइव हंड्रेड। भाई साहब ये देखो भाई नेक्स्ट लेवल है। <laughs> तो अगर कभी आना होना तो इन भाई की शॉप पे आ जाना, देखने ना, ठीक है।
फोन नंबर है ना? फोन, हाँ, फोन नंबर दादा का फोन नंबर एक बार ये
ये हाँ ये शॉप है, ठीक है, ये देख लेना, यहाँ पे आ जाना, ये भाई साहब काम करा देंगे आप।
सोमनाथ तिवारी,
सोमनाथ तिवारी, एक बार नंबर भी बोल दो अपना।
नंबर भी बोल दीजिए।
अंठानवे छियासी तेरह छियानवे छियानवे,
ओके अट्ठानवे हाँ छियानवे छियानवे।
छियासी तेरह छियानवे छियानवे।
चलो जी, हो गई क्या एंट्री? हो तो गई शायद, let's see. भाई साहब कितनी भीड़ है, हद से ज़्यादा भीड़ है, धूल ही धूल, बसे ही बसे, ये देख रहे हो। Welcome to Nepal guys, हमने एंट्री कर लिया ऑफिशियली, भंसार बन चुका है।
सब यूट्यूब देखा है सारे, सब धंधा दिखाते हैं गाड़ी वाला, परमिट भी दिखाएंगे।
हाँ हाँ भंसार दिखाते हैं।
ये कुछ नया SCAM दिख रहा है लोग।
पता नहीं।
परमिट कुछ नहीं होता, सिर्फ भंसार ही होता है।
ये बोल रहा है ना भंसारी होता है, बोल रहा है ना वो, अभी वो माइक में वही बोल रहा है, आप भंसार बना के इंडियन गाड़ी जा सकते हैं, फिर भंसार का परमिट कैसे है?
हाँ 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 हाँ।
भंसारी परमिट है।
अब यहाँ से सीधा जाना है हमें nepal बुटवल होते हुए। कहाँ से जाएंगे? इधर से जाएंगे, इधर से जाएंगे, इधर से रास्ता है। खुशी का ठिकाना नहीं है। एक्चुअली बहुत दिनों बाद मैं किसी दूसरी कंट्री में एंटर कर रहा हूँ। इससे पहले थाईलैंड किया था मैंने, फिर उससे पहले nepal, भूटान वगैरह तो सारा किया हुआ है मैंने, लेकिन ये दूसरी बार है मेरा nepal में। बहुत सालों बाद, बहुत सालों बाद एंट्री हो रही है nepal में। दो हज़ार पंद्रह के बाद अब आ रहा हूँ। अब पता नहीं कैसा होगा। पंद्रह मतलब नौ साल हो गए हैं आए हुए मुझे यहाँ पे। नौ साल बाद nepal कैसा होगा। और जब मैं छोड़ के गया था तो भाई साहब ये ज़्यादातर बिल्डिंगें टूट गई थी, भूकंप इतना तगड़ा आया था, एक बहुत बड़ा डिज़ास्टर आया था। तो उसकी कुछ फुटेजेस अभी मैं चलाता हूँ, देखना आप। जब हम निकले थे nepal से, मतलब यार बहुत सारी चीज़ें टूटी फूटी हुई हमने देखी है अपनी आंखों के सामने, इमारतें गिरती हुई देखी हैं, लोग बेहताशा भागते हुए देखे हैं। एक minute, Department of Road washing you wishing you a pleasant and safe journey, thank you. ओ गए दादा, क्या हुआ
ये फुटबॉल है, ये फुटबॉल है ये।
है? बुटवल? हाँ ठीक है, फिर कुछ खाने के लिए देख लेते हैं। टी वी एस रोनिन, चलो जी कुछ खा पी लिया जाए। कस्तूरी मिष्ठा मिष्ठान भंडार, यहाँ बोल रहे हैं कि शाकाहारी भोजन मिल जाएगा कुछ खाने को। हाँ हाँ क्या खुशबू आई है, मस्त।
अच्छा, यहाँ पे मनी एक्सचेंज कोई दुकान है? Money exchange?
अच्छा बैग वैग लगा हुआ है बाहर, कोई दिक्कत तो नहीं? वहाँ पे लगा हुआ है बैग बाइक पे, ठीक है। झिंग झिंग मैं हूँ झिंग झियांग।
ऊपर लेना ना, कुछ लेकर थोड़ा सामान, कुछ सामान लाना है।
क्या लेके आ रहे हो?
हाँ, पीना है आपको, पीना है।
क्या सामान लाना है?
अरे पकड़ना है।
<laughs>
स्पेशल चाट, पापड़ी चाट। मैं एक पापड़ी चाट लूँगा।
अच्छा
आज लंच स्किप करेंगे हम। <laughs> आज हम चाट वगैरह खाएंगे। लंच खाएगा भाई? नहीं,
आ, नहीं नहीं, हम लंच करेंगे, हमको बहुत भूख लगी है, बहुत बहुत।
भूख लगी है? चलो ठीक है, मैं पापड़ी चाट खाऊंगा। दादा क्या खाओगे?
नहीं नहीं, लस्सी दादा, एक लस्सी और वो पापड़ी चाट, पापड़ी चाट एक पापड़, उसी से उसी से काम चल जाएगा।
पापड़। अच्छा सूप पियेंगे और पापड़ खाएंगे बस।
हाँ, सूप और
ये देखो भाई एक सौ छप्पन किलोमीटर अभी बाकी है। टाइम हुआ है चार बजकर सोलह मिनट, मतलब आज नाइट ड्राइव हो जाएगी।
क्या करना है उसके बारे में यार।
हाँ जी, तो सीन देखा ना आपने क्या हुआ बॉर्डर पे? भाई साहब ऐसे लूट खसोट होती है। बेसिकली जो हमने सिम ली ना उस पर भी डबल चार्ज किया हुआ था, मतलब कि साढ़े चार सौ रुपये की, साढ़े चार सौ की थी ना वो।
हाँ साढ़े चार सौ का वो बोल रहा था, लेकिन ओरिजिनल में वो था, एक था दो सौ रुपये नेपाली, और और एक था आप जो लिए है वन मंथ का कितना G B, seven सौ फिफ्टी, वो उसका नेपाली था चार फोर हंड्रेड।
हाँ हाँ नेपाली seven seven fifty rupees का लिया है, थर्टी जी बी फोर हंड्रेड,
हाँ नेपाली, ये हिसाब करके आ, मतलब दो सौ से।
मतलब दो सौ ढाई सौ रुपये वाली चीज़ हमें चिपका दी है साढ़े सात सौ रुपये में। चलो ठीक है, उसका दिन था आज, मतलब उसका दिन नहीं था एक्चुअली, हमने जो परमिट बनाया खुद ही बना लिया जो भी था।
हाँ मैं था मैं मेरे लिए मेरे लिए
हाँ ये था, ये <laughs> ये था, ये ये देखो जी, ये आ गई अपनी पापड़ी चाट, मस्त सी लग रही है।
ये था।
इसके अंदर क्या क्या है, पापड़ी, छोले और प्याज वगैरह, दही वगैरह डली हुई है। पैसा, एक गाना चला ना नेपाली, पैसा <laughs> है तसंग पैसा। देखो भाई कितना सारा पैसा है, ये तो इंडियन है, कह रही है नेपाली रुपीज़ है। दस हज़ार के मैंने एक्सचेंज करा लिए। सी ये वन पॉइंट सिक्स का कन्वर्जन रेट है यहाँ पे, मतलब कि अगर आप एक रुपया दोगे तो यहाँ पे वन पॉइंट सिक्स रुपीज़ आपको मिलेंगे। तो मैंने दस हज़ार के कराए हैं, ये करीबन पंद्रह हज़ार आठ सौ मिले हैं। फिफ्टीन पॉइंट क्या था, वन पॉइंट फाइव एट का दिया ना, वैसे वैसे है वन पॉइंट सिक्स का, लेकिन अब क्या करें भाई, मजबूरी थी, लेना था, तो वन पॉइंट फाइव एट के हिसाब से हमें मिले हैं।
हाँ वन पॉइंट फाइव एट।
बुटवल उप महानगर पालिका, भाई पूरा हिंदी में लिखा हुआ है भाई, पूरा हिंदी में। भ्रमण गणु वो तो समझ नहीं आया, एक आध वर्ड ही होता है जो समझ नहीं आता है, लेकिन ज़्यादातर जो नेपाली में लिखा हुआ है ना पूरा समझ आ रहा है। और ये एक गेट आ गया, देखो कितना सुंदर सा लग रहा है रेड कलर का, बढ़िया। ओ भाई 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 देख रहे हो रोड कंडीशन अभी। और ये वाला सेक्शन देखो भाई साहब कितना खतरनाक सा लग रहा है। ओ my God, ये तो लैंडस्लाइड जोन है भाई, तगड़े वाला, वो भी कैसे खड़े पहाड़ हैं। कुछ लोग मुझे कमेंट करते हैं यार कि तू ना छपरीपना करता रहता है। यार छपरीपना तो हम तो नहीं करते हैं, खैर मैं अपना मस्ती मजाक मेरा चलता रहता है थोड़ा बहुत, तो बिल्कुल चुपचाप बैठ के बिल्कुल सीरियस होके तो व्लॉगिंग मुझसे होती नहीं है भाई। लाइफ को भी एंजॉय करना है, आपको भी थोड़ा सा समझाना है, बताना है, दिखाना है, है ना। तो मैं तो यार अपने आप को खुश रखने की कोशिश करता हूँ, कमेंट्री करने की कोशिश करता हूँ, जिससे कि आपको भी अच्छा लगे, मुझे भी अच्छा लगे। मतलब आप हंसते गाते रहिए, खुश मिजाज रहिए और ऐसे ही अपने आप को बनाए रखिए। मेरा तो वही फंडा है यार, नहीं तो भाई थोड़े दिनों में ना आप बोर हो जाओगे उस चीज़ से जो आप कर रहे हो, अगर आप खुश नहीं हो तो। तो जो चीज़ कर रहे हो ना उसको अपने बिल्कुल मन से करो, खुशी से करो और एंजॉय करते हुए करो, तो आपको ना कभी भी वो काम ऐसा नहीं लगेगा कि बोर हो रहा हूँ मैं। ये देखो झरना निकल रहा है भाई, यार ये डिफरेंट वर्ल्ड में एंटर कर गए हम, वाह। और नीचे देखो लेफ्ट हैंड साइड में बहुत ही गहरी खाई है, बहुत ही गहरी।
रोड ख़राब है भाई, रोड ख़राब है। मतलब डेढ़ सौ किलोमीटर अगर ऐसे जाना पड़ेगा तो हो जाएगा कांड और लगेगा बड़ा टाइम। दादा देखो खड़े होके मस्ती कर रहे हैं। अरे दादा बैठ जाओ, पिछवाड़ा दुख जाएगा। <laughs> चलो ठीक है, निकल गए भाई। ओ भाई ओ भाई ओ भाई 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 भाई, बाइक फिसली हल्की सी। ये देखो भाई इधर आना, इधर आओ इधर आओ।
हाँ आ हाँ भाई आ गया।
सबसे पहले तो ये बताओ तुम्हारा नाम क्या, और आ गया और रोशनी आएगी ना, तुम्हारा नाम क्या है ये बताओ।
हाँ मेरा नाम सूरज खत्री है।
सूरज खत्री, तुम nepal से हो?
हाँ हाँ मैं वैसे nepal में रहता हूँ, इंडिया मैक्सिमम टाइम इंडिया में रहता हूँ।
हैं?
तो हाँ अभी मतलब थोड़ा बहुत अपना छुट्टी वगैरह वगैरह लेके मैं यहाँ आ गया हूँ ना।
अच्छा, तो भाई स्पेशलिटी बताता हूँ मैं।
तो बस कुछ कुछ टाइम में। हाँ
भाई ये साइकिल देख रहे हो ना, बिना गियर वाली साइकिल है, सिंपल सी साइकिल है। ये भाई ना बुटवल से चला था सुबह सुबह बुटवल से चला था और वालिंग करके एक जगह है, वालिंग वालिंग जो कि नब्बे किलोमीटर के आसपास है।
हाँ वालिंग वालिंग स्यांगजा डिस्ट्रिक्ट के वालिंग।
और नब्बे किलोमीटर जाने के बाद फिर ये वापसी आया, मतलब एक सौ अस्सी किलोमीटर ऑन साइकिल।
हाँ
क्या दुख रहा है तुम्हारा?
<laughs> नहीं दर्द तो दर्द बोल दिए, बोलने का अच्छा है जगह, लेकिन दर्द तो बहुत ज्यादा हो थी दर्द है ना इसे।
लेकिन भाई हैट्स ऑफ है, हैट्स ऑफ है भाई को यार, मतलब साइकिल पे करना, जो पैदल करते हैं, जो साइकिल पे करते हैं ना।
हाँ thank you thank you so much भाई यार। हाँ मैं ना जब चलाता हूँ ना इसमें क्या करता हूँ, अपने साथ साथ में ब्लॉग भी करता हूँ ना। मेरा सूरज, हाँ मेरा चैनल का नाम सूरज खत्री ब्लॉग है।
अपना चैनल का नाम भी बोल दो,
गाइज अगर आप लोग कोई भी होगा तो प्लीज़ सपोर्ट करो।
सूरज खत्री बिल्कुल।
बहुत ज़्यादा मेहनत करता हूँ मैं इसके ऊपर, इतना ज़्यादा मेहनत करता हूँ ना यार।
मेहनत भाई बहुत ज़्यादा,
किसी दिन हम भी बाइक लेके चलेंगे यार, अगर आप लोगों का प्यार और सपोर्ट मिल जाए, है कि नहीं भाई?
बिल्कुल बिल्कुल।
Thank you so much, बहुत बहुत thank you so much भाई।
चलो देखना भाई भाई का चैनल, और ये है इनकी राम प्यारी, ठीक है।
राम प्यारी मेरी मेरा प्यार, मेरी मैं रानी रानी बोलता हूँ इसको, मैं इसको रानी बोलता हूँ, रानी मेरी रानी है।
हाँ। <laughs> रानी, अच्छा है रानी बोलते हो, चलो ठीक है। बिल्कुल आगे लगा दो जिससे कि दिखे प्रॉपर, बस यहाँ लगा दो, मैं भी ले आता हूँ अपनी गाड़ी।
पहली बार गाड़ी हाथ दी। फ्यूल पंप का फ्यूज गया दिख रहा मेरे को अभी as of now.
Hope so now. Fuse अलग से होता है आपके पास है
एक्स्ट्रा रहता।
तो पता कैसे चला?
बंद हो गई गाड़ी बोल रहा हूँ,
नहीं नहीं आवाज़ से आप बोल रहे हो ना फ्यूल।
आवाज ही नहीं आई ना, फ्यूल पंप ऑन ऑन होता।
अच्छा वो जूं करके जो आवाज़ आती है, ओके।
हाँ
ओ भैंस की आंख। दादा कैसे कैसे कामा करते रहते रहे, फ्यूल पंप उड़ा देते, नहीं फ्यूल पंप का फ्यूज़ उड़ा देते। <laughs> रात में चलते चलते टाइम क्या हो गया होगा, साढ़े आठ बज गए होंगे, आठ ग्यारह हो गए ना।
हाँ आठ ग्यारह।
चलो शुक्र है स्टार्ट हो गई बाइक। एक्चुअली दूसरा फ्यूज़ है वो था तो वो लग गया।
हो रहा है।
अभी इंडिया से आए हुआ।
हाँ इंडिया से। फर्स्ट एड है? फर्स्ट एड
फर्स्ट एड तो नहीं यार।
अभी जाना, स्लो स्लो जाना, बहुत मोड़ है।
अरे यार हाँ मोड़ है ना, हाँ ज़्यादा लग गया क्या?
हाँ हाँ, ज़्यादा लग रहा है।
अच्छा बाइक पे था?
हाँ वही तो दोनों बाइक में।
अच्छा ये भी राइडर है शायद। ज़्यादा लगा है क्या?
लगा यार।
हम्म ओहो
नौ घंटे का रास्ता अभी भी।
यहाँ पर मंडी है आगे, गाँव है, हाँ दो चार किलोमीटर पर ही है।
बस थोड़ा सही है। लेकिन जाएंगे कैसे ये?
बेटर है वहीं रहेंगे।
एक किलोमीटर में वो है।
गाड़ी का इंतजाम हो हो गया।
अच्छा हो गया है। कहाँ से हो भाई?
लखनऊ से।
लखनऊ से। पानी तो है मेरे पास, दूँ?
पानी वॉश करना है ना, मट्टी उट्टी है, वॉश तो कर लो।
यहाँ पे इसीलिए मैं बहुत संभल के चला रहा हूँ क्योंकि कोनों पे ना क्या है कि मिट्टी और बजरी पड़ी हुई है।
मैंने देखा ही नहीं था ये वाला। हम सुकून से आ रहे थे, इतनी दूर से आ रहे।
आज तक ऐसा हुआ नहीं, पता नहीं कैसे।
नहीं भाई, ये जब भी मोड़ होते हैं ना जहाँ पे मिट्टी होगी वहाँ पे फिसलने का डर रहता है।
उधर वही ना, इधर का फिर टर्निंग ऐसे रहता है। ये गिटी है
ये टेरेन ऐसा है, बहुत गंदा है।
ज़्यादा स्पीड नहीं चलना।
बैठ जाओ बैठ जाओ आप बैठ जाओ। आपके भी लगी ना? अरे यार आ गई, चलो ठीक है,
उसमें हॉस्पिटल लेके जाएगा, उधर हॉस्पिटल छोड़ेगा, तो उधर ट्रीटमेंट करेगा।
आ गया ऑटो। अब समझे मैं क्यों स्लो चल रहा हूँ, मैं इसीलिए स्लो चल रहा हूँ। चलो जी okay bye bye, thank you उसकी मदद करने के लिए। बाकी हमारे पास तो ज़्यादा कुछ था नहीं यार। ये देखो यहाँ से बंदा फिसलते हुआ आया है मेरे ख्याल से, इस साइड से। यहाँ पे उसने टर्न वर्न लिया होगा और सीधा गया है आगे की तरफ। दो बंदे थे एक ही बाइक पे और लखनऊ के थे। होप्स हो कि ठीक हो जाए दोनों। देखो जब भी आप राइड करो, एक चीज़ मैं बोलूँगा कि आप ना फुल राइडिंग गियर पहन के, राइडिंग ग्लव्स वगैरह सारी चीज़ें पहन के राइड करो, क्योंकि वो ना आपकी एक बेसिकली प्रोटेक्शन लेयर होती है। कार में क्या है कि आपकी जो प्रोटेक्शन लेयर है वो कार की बॉडी हो जाती है, लेकिन यहाँ पे क्या है आपका जो इम्पैक्ट है ना डायरेक्ट रोड से होता है। तो अगर आपने राइडिंग गियर नहीं पहने हुए तो समझो आप बिल्कुल छिल जाओगे। अगर आपने राइडिंग गियर पहने हैं तो एटलीस्ट आप ना छिलोगे नहीं कहीं पे। हाँ ये हो सकता है कि आपका हाथ मुड़ जाए, कुछ हो जाए, ज़्यादा इम्पैक्ट हो, तेज़ गाड़ी चला रहे हो तो, लेकिन ये कि ना आप बच जाते हो, काफ़ी हद तक बच जाते हो अगर अच्छे राइडिंग गियर्स वगैरह में इन्वेस्ट करते हो। तो यहाँ पर ना एक चीज़ मैं ज़रूर मेंशन करूँगा कि जो मैं राइडिंग गियर यूज़ करता हूँ वो इंडियन मेड है, राइनॉक्स गियर्स, तो वो काफ़ी अच्छे हैं। मैं तो काफ़ी सालों से यूज़ कर रहा हूँ और एक दो बार मेरा इम्पैक्ट हुआ है, जैसा कि आपने म्यांमार में देखा होगा, जैसा मेरा जी नौ सौ पे हुआ था, पूरी टोटल लॉस हो गई थी बाड़ी गाड़ी बाड़ी बोल रहा हूँ। तो वहाँ पर जो इम्पैक्ट था पूरा जो मेरे गियर्स थे उन्होंने झेला था। तो उस टाइम भी मैंने राइनॉक्स के ही गियर्स पहने हुए थे, तो जो प्रोटेक्शन लेवल है राइनॉक्स गियर्स का वो काफ़ी अच्छा है। तो जी हम पहुँचे हैं वालिंग करके एक जगह है, और यहाँ से Pokhara रह गया है साठ किलोमीटर। तो यहाँ पे होटल क्या था कि जो हाईवे पे होटल था वहाँ पे ना साफ़ सुथरा था नहीं और छोटा था कमरा। ये है ठीक सा लग रहा है यार, ये तो बढ़िया अच्छा है, पार्किंग भी है। इधर लगा दूँ?
ये नदी है सामने।
अच्छा चलो सुबह देखेंगे।
हाँ फिर
हाँ
लाइट का रिफ्लेक्शन देखो इस पे, दिख रहा है वाइट वाइट भाई, लाइट का रिफ्लेक्शन सामने देखो।
हाँ, नाला है या नदी है कुछ भी है।
नदी है क्या? दिल्ली है, नोएडा है, नाला आया कचरा आएगा।
<laughs> क्योंकि ना नदी का पानी की आवाज़ नहीं आ रही।
अरे भाई सीजन नहीं है ना, बारिश नहीं है अभी।
हाँ।